Hello friends, welcome again to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम दो एक्सीडेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें एक एक्सीडेंट हुआ है hyundai i20 का, जो कि मैंने एग्जांपल के लिए बताया है, और दूसरा जो मेन एक्सीडेंट है वो हुआ है महिंद्रा की marazzo और एक छोटा हाथी टेंपो के बीच। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें से अंडे भी नीचे गिरे हुए हैं, जो कि बाद में कुत्ते बिल्ली आराम से खाते रहेंगे। तो चलिए अब चलते हैं एक्सीडेंट की तरफ। तो आपको सामने अभी एक CCTV फुटेज दिख रही होगी, जिसमें कि आपको एक कार जो कि है महिंद्रा की marazzo बैक करते हुए बाहर आते हुए दिख रही होगी। वो कार घर से बैक करते हुए बाहर आ रही थी और ये चार कैमरों की फुटेज सामने आपको दिख रही होगी अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग एंगल से, जिसमें कि आपको अलग-अलग एंगल से कार पीछे आती हुई दिखाई देगी जो कि बाहर निकल रही है। और फिर एकदम से एक टेंपो भी बैक आता है, वो भी बहुत ज़्यादा रफ्तार से बैक आता है और इस कार को एकदम से हिट कर देता है। हिट करने के बाद आप ये देख ही सकते हैं कि इसमें कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है। वो टेंपो पहले तो आगे जाता है और फिर ऑटोमेटिक वो पीछे आ जाता है। इसका मतलब उसका ब्रेक वगैरह फेल हो गया था या कुछ भी हो सकता है। ये कार बाहर आ रही थी और एकदम से इसके अंदर आके भिड़ जाता है। और फिर आप सामने डैमेज वगैरह देख ही सकते हैं। इसमें बिल्ड क्वालिटी तो अच्छी ठीक ठाक है। ऐसा ही एक एक्सीडेंट hyundai की i20 के साथ भी हुआ था, जिसका कि मैं आपको फ़ोटोज़ वगैरह स्क्रीन पर दिखा दूंगा, जिसमें कि hyundai i20 जो पुरानी वाली i20 थी उसमें वो एक जगह खड़ी थी और एक जो ट्रोला होता है जिसके अंदर की कट्टे वगैरह भरे हुए होते हैं, वो ट्रोला एकदम कार को हिट करता है और फिर भी कार में बस छोटा सा ही डेंट पड़ता है। marazzo में भी ज़्यादा कुछ डैमेज तो नहीं हुआ है, एकदम इसकी बिल्ड क्वालिटी भी ठीक ठाक है और hyundai की बिल्ड क्वालिटी इसको देख के तो इससे भी ज़्यादा बढ़िया है, जो कि पुरानी वाली i20 थी, नई वाली का तो मुझे नहीं पता। marazzo और छोटे हाथी का जो ये एक्सीडेंट हुआ है उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान उस अंडे वाले का हुआ है, क्योंकि उसके सारे अंडे फूट गए और वो अब कार वाले से अंडे के पैसे मांगेगा और कार वाला डैमेज का पैसा उस टेम्पो वाले से मांगेगा और वहाँ पे ऐसे ही लड़ाई होती रहेगी। चलो उसको छोड़ो, कार की बिल्ड क्वालिटी अच्छी थी, उसमें ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ, बस थोड़ा छोटा सा डैमेज हुआ है। और इस डैमेज को देखते हुए hyundai i20 जो कि elite i20 थी उसका ये एक्सीडेंट आपको दिखाया था, उसका डैमेज भी बिल्कुल कम ही हुआ है। उसमें तो और भी भारी सामान से उसकी टक्कर हुई थी hyundai की, और फिर भी उसमें छोटा सा डेंट आया था। तो hyundai की पुरानी वाली i20 की तो बिल्ड क्वालिटी अच्छी थी, अभी नई वाली की कोई एक्सीडेंट वगैरह या कुछ बिल्ड क्वालिटी एक्सपोज करने लायक कोई बढ़िया खबर नहीं है, जिससे कि पता लग सके कि new i20 की बिल्ड क्वालिटी कैसी है। इन सभी वीडियोस को देख के और फ़ोटोज़ को देखकर आपको एक आदमी ऐसा दिखा होगा जो कि एकदम एक तौलिया बांध के बाहर निकल के आता है और कार को देखता है, जो कि फ़ोटोज़ में भी है और उस वीडियो में भी आता हुआ दिखाई देता है। हो सकता है ये कार उसी आदमी की हो या उसी आदमी के परिवार में हो।
लेकिन वो एकदम तौलिए में ही बाहर आ जाता है। तो बस आज के वीडियो में ये कुछ था। इस एक्सीडेंट में सबसे ज़्यादा गलती उस छोटे हाथी टेंपो वाले की थी, यानी कि उस टेंपो को छोटा हाथी बोला जाता है। तो उसकी गलती थी क्योंकि वो पहले आगे जाता है और फिर अचानक से बैक आ जाता है। कार कार वाले की गलती ये थी कि वो पीछे एक आदमी को खड़ा करके बाद में उसको कार बैक में निकालनी चाहिए थी, जिससे कि उसको पता चल सके कि पीछे कोई साधन वगैरह तो नहीं आ रहा है। तो सबसे ज़्यादा गलती तो टेंपो वाले की थी। तो यही था आज का कुछ वीडियो। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और आप भी कमेंट कर देना अपनी राय इस एक्सीडेंट के बारे में और hyundai i20 के accident के बारे में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so.